तो इस वीडियो में हम टेस्ट करने वाले हैं new Parle G dark biscuits को। तो इस तरह से आपको इसकी पैकिंग वगैरह देखने मिलती है। यहाँ पे इन्होंने डार्क वर्ड ऐड किया और ये Parle G dark है, वेजिटेरियन प्रोडक्ट है। यहाँ पे इन्होंने ट्वेंटी परसेंट एक्स्ट्रा लिखा है, पता नहीं मतलब ये पहले कितना छोटा पैक आता था, अभी कितना एक्स्ट्रा वगैरह आ रहा है, क्योंकि फर्स्ट टाइम टेस्ट करने वाला हूँ। और यहाँ पे आप देख सकते हो इसका नेट कंटेंट है 75 ग्राम, Price है इसकी टेन रुपीज़। और ये रहे इसके Ingredients. और एज यूजुअल मैदा है, शुगर है और पाम ऑयल है, ये थ्री मेन Ingredients वैसे के वैसे। और यहाँ पे अभी कोका सॉलिड्स ऐड किया है और यहाँ पे artificial flavouring substance of chocolate and vanilla, क्योंकि ये डार्क फ्लेवर है, इन्होंने डार्क लिखा है तो ये चॉकलेट फ्लेवर है बेसिकली। तो ये सारे इसके Ingredients है। और यहाँ पे एलर्जन इन्फॉर्मेशन है, साथ ही में जो है यहाँ पे है इसकी nutrition facts as per serve as per hundred gram. और यहाँ पे आप देख सकते हो बहुत सारी शुगर मिलने वाली है इसमें से, और बहुत सारा जो आपको इसमें से कार्बोहाइड्रेट वगैरह देखने मिलने वाला है, बहुत सारी कैलोरी, क्योंकि इसमें पाम ऑयल, मैदा और शुगर पे ज़्यादा जोर दिया गया है। और साथ ही में यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग जो इस सारे प्लेसेस पे होता है, आपको पता करना कि आपके परचेस के पैक की मैन्युफैक्चरिंग कहाँ पे हुई है। तो first two character of batch number यहाँ पे डब्ल्यू डी है, तो डब्ल्यू डी को देखते हुए आप यहाँ पे पता कर सकते हो कि आपके पैक की मैन्युफैक्चरिंग कहाँ पे हुई है। तो ये रहा डब्ल्यू डी, तो इसकी मैन्युफैक्चरिंग हुई है वाड़ा पालघर महाराष्ट्र में। लाइसेंस नंबर है मैन्युफैक्चरर का, ये इनका एड्रेस है। साथ ही में यहाँ पे आप देख सकते हो owner Parle biscuits private limited, इनका ऑफिस है Vile Parle East Mumbai Maharashtra में, इनका लाइसेंस नंबर है। क्वेश्चन क्वेरीज होंगी तो आपको इनके इस Vile Parle ईस्ट के एड्रेस पे, इस नंबर पे, इस मेल आईडी पे कांटेक्ट करना है। और ये रही इसकी मैन्युफैक्चरिंग डेट, ये रही इसकी best before, shelf life around five months from date of manufacturing. Cool and dry place में रखना है, अवॉइड फ्रॉम डायरेक्ट सनलाइट। तो चलिए इस डार्क Parle G को जो है अभी हम ओपन करते हैं और टेस्ट करते हैं। यहाँ से करता हूँ इसे कट, जिससे कि हमें जो है नंबर ऑफ बिस्किट्स भी दिख जाएंगे। और ये रहा, तो यहाँ पे आप नंबर ऑफ बिस्किट्स देख सकते हो और इन्हें बाहर ही निकाल देते सभी को। कुछ इस तरह से जो है हमें ये बिस्किट्स देखने मिलते हैं। Parle मैजिक्स आता था, मुझे पता नहीं आप में से कितने को याद है। Parle मैजिक्स में एक काजू फ्लेवर आता था और एक बादाम फ्लेवर आता था। तो ये मुझे लगता है Parle मैजिक्स का जो है बादाम फ्लेवर टाइप ये बिस्किट्स जो है देखने मिल रहे हैं। चलिए टेस्ट करता हूँ। ओपन करते ही जो यहाँ पे चॉकलेट की मुझे स्मेल आ रही है अच्छी खासी, तो इसे जो है टेस्ट करते और देखते हैं टेस्ट में कैसे है। तो इन्होंने डार्क लिखा है, तो बेसिकली डार्क चॉकलेट जो है थोड़ी सी बिटर होती है, मतलब हल्की सी कड़वी होती है, तो वैसे ये हल्की सी कड़वी भी है। और यहाँ पे कोई डार्क चॉकलेट का तो इन्होंने मेंशन नहीं किया, लेकिन कोका सॉलिड्स है और आर्टिफिशियल फ्लेवर ऑफ चॉकलेट है।
तो फिर भी ये थोड़े से बिटर कैसे मुझे पता नहीं, लेकिन हल्के से कड़वे लगेंगे क्योंकि डार्क इन्होंने बताया है, बट वैसे डार्क चॉकलेट इसमें एडेड नहीं है, लेकिन इन्होंने ऐसे नेम दिया इसलिए वैसे इसकी Taste की है। बट चॉकलेट फ्लेवर है, हल्के से कड़वे Taste में, एकदम ज़्यादा मीठे नहीं है, लेकिन इसमें शुगर, मैदा और पाम ऑयल ये भर भर के डाला हुआ है। तो इस तरह की जो इनकी Taste है कुछ ज़्यादा सरप्राइजिंग नहीं है। इन्हें मिल्क के साथ खाने में आपको ज़्यादा अच्छा लगेगा इंस्टेड ऑफ टी, तो आप दोनों के साथ भी ट्राई कर सकते हो। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर सकते हो, चैनल को नीचे रेड बटन में सब्सक्राइब कर सकते हो। मिलते हैं अगले वीडियो में।